हेलो बच्चों, welcome you all again in the online classes with Amina. और इसके पहले वाले वीडियो में हमने इस सेम चैप्टर का एक्सप्लेनेशन कहानी हमने सुना है ना, Raju goes to school की किस तरह से Raju school नहीं जा पा रहा था और कैसे रेशमा की सहायता से वो स्कूल जाने लगा। तो इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर का एक्सरसाइजेस को कंप्लीट करेंगे। तो हमारा पहला एक्सरसाइज है let's read and find out. चलिए पढ़ते हैं और ढूंढते हैं इन सवालों के जवाब। पहला सवाल है who was Raju? Raju कौन था? And what was Raju's wish? और Raju की इच्छा क्या थी? तो इसका जवाब है Raju was a shepherd. Raju एक चरवाहा था। और Raju's wish was to go to school. Raju की इच्छा थी कि वो भी स्कूल जाए। हमारा दूसरा सवाल, what did the teacher explain to Suraj? Teacher ने सूरज, Raju के पिताजी को क्या समझाया? Answer, the teacher explain to Suraj that education is his right. He will get books, uniform and mid day meal and Raju can help his father after school. तो टीचर ने सूरज जी को, Raju के पापा को समझाया कि शिक्षा Raju का अधिकार है, उसे वो मिलना ही चाहिए। और सूरज जी अब तक ये सोच रहे थे कि Raju अगर स्कूल जाएगा तो उसका बुक्स, यूनिफॉर्म वो लोग खरीद नहीं पाएंगे। लेकिन टीचर ने सूरज को समझाया कि स्कूल आने के लिए बुक्स, यूनिफॉर्म, यहाँ तक कि दोपहर के भोजन की भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, वो सब कुछ स्कूल में ही उसे दिया जाएगा। और वो Raju सूरज की मदद किया करता था, तो वो स्कूल के बाद यानी दो बजे के बाद अपने पापा की सहायता काम में कर सकता है वो। तीसरा सवाल, why did Raju thank Reshma? Raju ने रेशमा का धन्यवाद क्यों किया? क्यों किया था? क्योंकि रेशमा के कारण ही Raju school जा पाया है ना। Raju thanked Reshma because due to her he was able to join the school. क्योंकि सिर्फ रेशमा के कारण ही वो स्कूल जा पाया। अब तक Raju की इच्छा थी कि वो भी स्कूल जाए, लेकिन रेशमा ने उसे देखा। फिर उसके बाद रेशमा ने अपने टीचर से इस बारे में बात की। टीचर ने Raju के पापा को समझाया कि स्कूल जाने के लिए पैसों की ज़रूरत नहीं है, तो Raju के पापा समझ गए कि हर एक बच्चे के लिए शिक्षा कितना इम्पोर्टेंट है। तो फिर वो मान गए और Raju को वो स्कूल भेजने लगे। तो Raju की इच्छा इस तरह से रेशमा ने पूरी की, इसलिए Raju ने रेशमा को धन्यवाद कहा। और हमारा अगला एक्सरसाइज है write T for true and F for false. आप लोगों को यहाँ पर बहुत सारे सेंटेंसेस दिख रहे हैं। सेंटेंसेस के सामने बहुत सारे खाली डब्बे पड़े हैं, तो उन डब्बों पे आपको टी लिखना है अगर आपको वो सेंटेंस सही लगे, और एफ लिखना है अगर वो सेंटेंस आपको गलत लगे। तो पहला सेंटेंस है we get books from school. हम लोगों को बुक्स यानी किताबें स्कूल से ही मिल जाती हैं। क्या मिलती हैं? बिल्कुल सही, हम लोगों को किताबें स्कूल से मिल जाती हैं। We do not get mid day meal. हम लोगों को स्कूल में मिड डे मील नहीं मिलता है। गलत, हम लोगों को दोपहर का खाना स्कूल में मिल जाता है, है ना। तीसरा sentence, we do not get uniform from the school. हम लोगों को स्कूल से यूनिफॉर्म नहीं मिलता है। नहीं मिलता है क्या? मिलता है, तो ये गलत सेंटेंस है। F, we get shoes from the school. हम लोगों को शूज़ स्कूल से मिल जाता है। गलत, हम लोगों को स्कूल से शूज़ तो नहीं मिलता, लेकिन शूज़ के पैसे ज़रूर मिल जाते हैं ताकि हम बाज़ार से अपनी इच्छा से शूज़ हम लोग ख़रीद पाएँ, है ना। We get school bag from the school. Yes, it is true. हम लोगों को अब स्कूल से ही स्कूल बैग्स भी मिल रहे हैं। हमारा नेक्स्ट एक्सरसाइज है let's look at the pictures. यहाँ ऊपर में कुछ पिक्चर्स हैं, आपको इन पिक्चर्स को देखने हैं and make sentences and write. और इन पिक्चर्स के अनुसार आप लोगों को यहाँ पर जो डब्बे दिए गए हैं, इन डब्बों को जोड़ करके आपको सेंटेंस बनाने हैं और इन खाली जगहों पर लिखना है। जैसे पहला सेंटेंस है मरियम, ये मरियम है, ये अंशु है, ये टीचर है, ये कैट है और ये बर्ड है। तो यहाँ पर जो पहला पिक्चर में मरियम क्या कर रही है? Mariam is reading, Mariam is reading. Okay, इस तरह से जोड़ करके लिखना है। तो अंशु क्या कर रहा है बच्चों? खेल रहा है। खेलना को क्या कहते हैं अंग्रेजी में? प्लेइंग। अंशु is playing, है ना, अंशु is playing. फिर कैट, the cat आया तीसरा सेंटेंस। कैट क्या कर रहा है? ये सो रहा है। सो रहा है यानी sleeping. The cat is sleeping. तो ये हो गया हमारा तीसरा सेंटेंस। फिर है the bird. Bird क्या कर रही है? उड़ रही है। उड़ना यानी flying. The bird is flying.
बर्ड उड़ रही है। फिर कौन है? The teacher. यहाँ पर शिक्षक हैं, वो क्या कर रही हैं? पढ़ा रही हैं। पढ़ाना यानी teaching. The teacher is teaching. Teacher is teaching. Okay, so यहाँ तक हमारा एक्सरसाइज कंप्लीट हुआ। I hope आप लोगों को ये एक्सरसाइजेस, क्वेश्चन एंड आंसर समझ में आया होगा और आप लोगों ने अभी तक अपने कॉपी में भी उसे उतार लिया होगा। Okay, thank you all.